અમેઠીમાં શહેરી કરતાં ગ્રામ્ય વિસ્તાર ખૂબ વધુ છે અને ગામડાઓમાં કેવા પ્રકારની તકલીફ છે તે જાણવાનો અને સમજવાનો પ્રયાસ કરીશું. દાદા, કિતને સાલોं से आप खेती कर रहे हैं?
बस बुढ़ापा आ गया खेती करते करते।
क्या दिक्कत है? कोई दिक्कतें आ रही हैं अभी?
अब दिक्कतें यही, जितनी फसल से कोई बच नहीं पा रहे हैं, सब साड़ों से परेशान, सब बांस बल्ली सब बनी हुई है, सब देख ही रहे हैं।
हाँ। हाँ।
बिजली हो गई कम से कम आठ आठ साल हो गया, सात साल इसमें अर्थिंग तार है ही नहीं है।
हाँ।
केवल फेस फेस दौड़ रहा, तार टूट टूट के गिर रहे हैं। ग्रामीण के लोग पाँच पाँच सौ हज़ार हज़ार रुपये देकर प्राइवेट से बनवा रहे हैं।
हम्म। अच्छा, ये फसल के दाम मिल रहे हैं सही से?
नहीं, फसल का दाम तो एक भी नहीं मिल रहा है।
हाँ, क्या दिक्कतें आ रही हैं?
अब कुछ है ही नहीं, मतलब कोई प्लान आता ही नहीं है। इलेक्शन के पहले ही जो आता है ना प्रोग्राम,
न कोई
हम्म।
इलेक्शन के बाद ही आता है।
बाथरूम है, न कोई लेटरिन है, कुछ भी नहीं है।
इलेक्शन के बाद कोई नहीं आता है, इलेक्शन के पहले ही सब प्रोग्राम आता है।
हम्म। हम्म। आप बताइए कि आपको क्या लग रहा है कि सारे नेता लोग सारे चुनाव में सारे राजनीति यहाँ पे करते हैं, आपको कितना फायदा पाँच साल में दस साल में हुआ है आपके जीवन में?
हमारे जीवन में तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ है।
हाँ, क्या दिक्कतें हैं अभी?
हाँ। कुछ नहीं, जितना आता है सरकारी कोई भी चीज़ नहीं मिलती है हम लोगों को।
हम्म।
हाँ।
चाहे कोई भी सरकार हो।
हाँ, चाहे कोई भी सरकार हो।
हम्म।
अखिलेश में आई थी और फिर की तो कांग्रेस में।
हम्म। हम्म।
हाँ।
फिर कोई दिक, बड़ी दिक्कतें आ रही हैं।
हाँ।
अब बताइए, युवा हैं, किस तरह से दिक्कतें आती हैं?
मैडम दिक्कतें यहाँ मैडम रोजगार को लेकर हैं। राहुल गांधी थे तो उनके ज़माने में कुछ ना कुछ यहाँ से रोजगार निकल जाता था जो है, लेकिन एक सांसद माननीय स्मृति ईरानी जी हैं जो कि संग्रामपुर और भादर ब्लॉक में मैं यहाँ चैलेंज कर सकता हूँ, ये अपने पाँच वर्ष या टेन ईयर में ये वन एंड टू ही बार आई होंगी, मतलब इस इलाके में आती ही नहीं है वो कभी।
हम्म। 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 सांसद गायब रहती हैं।
जी जी, सांसद हमेशा गायब रहती है, मतलब संग्रामपुर ब्लॉक अमेठी, सॉरी एक क्या नाम भादर ब्लॉक में ये कभी नहीं आती यहाँ।
हम्म। अच्छा, विधायक जीतने के बाद कितनी बार आते हैं और क्या क्या दिक्कतें आ रही हैं अभी?
कभी नहीं आई है, कभी भी नहीं आई विधायिका।
विधायक
हाँ।
उनको कोई देखा हो तो बताओ, कोई नहीं देखा है, उनको शक्ल नहीं देखा गया है।
हम्म। हम्म। अच्छा, आपके गांव में क्या क्या दिक्कतें आ रही हैं?
हमारे गांव में यही रात भर हम लोग जागते हैं, खेती न लखे तो चर ले खेती, सारी रात खेत में बैठे रहते हम लोग।
हम्म। हम्म।
ये दरवाजे पर खेत है, खेत में न रहे तो साढ़ चर ले।
हम्म। अच्छा,
हाँ, यही है। इस सरकार में हम लोग रो रहे हैं, गरीब जनता परेशान है।
सरकार में रो रहे हैं। अच्छा, वोट करती हैं?
हम्म, हाँ हाँ।
मत इन, करती हैं? इस बार करेंगी? अच्छा, बताइए कि गांव में सब ठीक है कि दिक्कतें हैं कोई?
और बहुत दिक्कत यह है न हमका गोरू बछरू चर लेत हैं और निकास नहीं होता है, कौनो चीज़ का विकास नहीं होता है।
क्या है? हम्म।
अ- अलोनी कलोनी रही ही पा रहे एक फेरिया रही ही ये नहु नहीं दी मुँह न देखावे आई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो
मतलब जो भी डेवलपमेंट की बातें होती हैं, कोई भी सरकार हो, सिटी एरिया में ज्यादा दिखता है, ग्राम्य की तरफ कोई नहीं देखता है।
यहाँ नहीं देखता है, कोई नहीं देखता है, कोई नहीं देखता।
तो इस बार वोटिंग करेंगे?
आओ इस बात हम कांग्रेस को देंगे वोट भाई।
इस बार वोट करेंगे। अच्छा, इस बार आप वोट करेंगे कि नहीं करेंगे? वोट करेंगे।
जी जी हाँ हाँ, वोट करेंगे।
आप वोट करेंगे? करेंगे। कौन से मुद्दे प्रायोरिटी रहेंगे?
मुद्दे रहेंगे जो है कि जो हमारा जो है रोजगार को लेकर, बिजली को लेकर, जो कि जब से यहाँ से खम्भा गड़ा हुआ है कांग्रेस के जमाने का है।
हम्म। हम्म। हम्म।
विद्युतीकरण मोदी जी कितना भी कहते हैं, लेकिन आज तक इस ग्राम में, इस न्याय पंचायत में कभी नहीं किया गया।
हम्म। कभी नहीं किया गया। वोटिंग करेंगे?
हाँ।
वोटिंग करेंगे और दिक्कतें क्या आ रही हैं?
दिक्कतें बहुत है, फसल सारे किसान खा ले रहे हैं।
हाँ, जानवर रोके नहीं जा रहे हैं।
हाँ, जानवर रोके नहीं जा रहे हैं। यहाँ गाय घर पे आ रहे हैं, जो रखा रहता है वो भी खा ले रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल। आप बताइए, वोटिंग करेंगे? वोट वोटिंग करेंगे?
वोटिंग तो करूंगा मैडम, वोटिंग करूंगा।
आप करेंगे?
हाँ तो आप वोटिंग तो होना है होना।
वोट करेंगे? वोट देंगे?
बिल्कुल वोट देंगे।
વોટ દેંગે. દેખો, જ્યારે પણ કોઈ બી સિસ્ટમથી તકલીફ હોય છે ત્યારે તકલીફને દૂર કરવાનો એકમાત્ર ઈલાજ મતદાન હોય છે અને મતદાન આ વખતે લોકો કરશે એ વાતમાં એ ખૂબ જ આશ્વસ્ત થઈ રહ્યા છે હાલમાં.
महंगाई ये तरह के बा।
કેમેરામેન ઇમરાન સાથે કિંજલ મિશ્રા, TV9 અમેઠી.